Welcome to study 24 Udaipur. आज के इस वीडियो में हम इकोनॉमिक्स से संबंधित कुछ MCQs हैं जो बहुत सारे कंपटीशन एग्जाम हैं, एंट्रेंस एग्जाम हैं, UGC NET का एक जो एग्जाम होता है, School lecturer के जो एग्जाम होते हैं, उन सभी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा सबसे पहला प्रश्न वो है, श्रम मूल्य सिद्धांत निम्नलिखित ने प्रतिपादित किया। देखिए, श्रम मूल्य के बारे में जो सिद्धांत दिया गया था, प्रतिष्ठित अर्थशास्त्री जो क्लासिकल इकोनॉमिक्स थे एडम स्मिथ और डेविड रिकार्डो के द्वारा श्रम मूल्य के बारे में उन्होंने अपने विचार दिए थे। इसलिए हमारा जो सही आंसर वो क्या होगा, ऑप्शन ए, एडम स्मिथ और डेविड रिकार्डो दोनों के द्वारा श्रम मूल्य सिद्धांत के बारे में अपने विचार दिए गए थे, उन्होंने सिद्धांत प्रतिपादित किया था। नेक्स्ट हमारा दूसरा है क्लासिकी व्यवस्था की विशेषता है। क्लासिकी क्लासिकी व्यवस्था का मतलब कि जो प्रतिष्ठित अर्थशास्त्री हैं या प्रतिष्ठित अर्थशास्त्र में एक तरह से कौन-कौन सी विशेषताएं देखने को मिलती हैं। तो जब हम क्लासिकल इकोनॉमिक्स की बात करते हैं, उनका क्या मानना था कि अर्थव्यवस्था में जो आर्थिक क्रियाएं हैं, उत्पादन और रोजगार हैं, उस पर मौद्रिक कारक का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, तो ये विशेषताएं नहीं पाई जाती हैं। दूसरा है, उनका क्या मानना था कि जो अर्थव्यवस्था है वो एक तरह से क्या होती है, स्वसमायोजन तंत्र क्रियाशील होता है। मतलब मांग और पूर्ति की जो शक्तियां होती हैं, अगर अर्थव्यवस्था में किसी प्रकार का असंतुलन स्थापित हो जाता है तो ऐसी शक्तियां क्रियाशील होती हैं जो अपने आप संतुलन को स्थापित कर देती हैं। तो दूसरी जो विशेषता है वो क्लासिकी व्यवस्था में पाई जाती हैं। तीसरा, तीसरा हमारा है कि प्रत्यक्ष विकास के लिए राजकीय कार्रवाई, ठीक है, सरकार के हस्तक्षेप को क्लासिकी अर्थशास्त्री महत्व नहीं देते थे। उनका मानना था कि आर्थिक क्रियाओं में सरकार का किसी प्रकार का कोई हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए। और फिर राजकीय नियंत्रण की अनुपस्थिति में बाजार के माध्यम से इष्टमीकरण की जो अवस्था है उसको प्राप्त किया जा सकता है, तो ये बिल्कुल सही है। इसका मतलब बी और डी दोनों सही हैं, इसलिए इसमें से कूट सी जो है वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा है तीसरा, लोक व्यय में विस्थापन तथा संकेंद्रण प्रभाव की अवधारणाओं का श्रेय किसको दिया जाता है। जब देखिए हम सार्वजनिक वित्त की बात करते हैं, उसमें सार्वजनिक व्यय जो किया जाता है सरकार के द्वारा, तो उसके बारे में सरकार को अपना जो व्यय है वो किस प्रकार से करना चाहिए उसके बारे में सिद्धांत है विस्थापन सिद्धांत और संकेंद्रण प्रभाव की जो अवधारणा है वो अर्थशास्त्री पीकॉक वाइजमैन उनके द्वारा दी गई थी। मतलब उनका पूरा नाम है एलन टी पीकॉक और दूसरा जेक वाइजमैन। इन्होंने एक तरह से विस्थापन और संकेंद्रण प्रभाव की व्याख्या की है, अवधारणा प्रतिपादित की है। इसलिए हमारा जो सही आंसर वो क्या होगा, ऑप्शन बी।
नेक्स्ट हमारा है फोर्थ, मानव विकास सूचकांक एचडीआई का निर्माण किस संदर्भ में किया जाता है? विभिन्न देशों में मानव विकास का माप करने के लिए 1990 में पाकिस्तान के जो अर्थशास्त्री हैं महबूब उल हक, उनके द्वारा मानव विकास सूचकांक की जो अवधारणा है वो प्रतिपादित की गई थी। और मानव विकास सूचकांक एचडीआई का जो निर्माण है वो मुख्य रूप से लोगों के जीने की जो प्रत्याशा होती है, जीवन प्रत्याशा या जिसको हम आयु संभाव्यता कह सकते हैं, प्रति व्यक्ति आय की हम बात कर सकते हैं, ठीक है, जीडीपी प्रति व्यक्ति कितना है, जो साक्षरता दर है उसको सम्मिलित किया जाता है और साथ ही साथ शिशु मृत्यु दर के जो अनुमान है वो इसके द्वारा लगाए जाते हैं। इसका मतलब इन ऑप्शंस में अगर हम देखें तो सी हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा है पांचवा, असंतुलित विकास मॉडल, अनबैलेंस ग्रोथ थ्योरी जो है मॉडल है वो सबसे पहले किसने प्रतिपादित किया था? तो देखिए असंतुलित विकास मॉडल की अगर हम बात करें तो इसका जो प्रतिपादन है सबसे पहले अल्बर्ट ओ हर्शमैन के द्वारा प्रतिपादित किया था। ये इन्होंने प्रतिपादित किया था 1958 में। और उसके बाद में जो समर्थक थे इसके, ठीक है, एच एस सिंगर हैं, रोल प्रेबिश हैं, इन अर्थशास्त्रियों ने इनका समर्थन किया था। इसलिए हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, ए और बी दोनों सही हैं। और देखिए रेगनर नक्स नक्सकी की अगर हम बात करें तो इनका जो मॉडल था वो कौन सा था? संतुलित मॉडल था। असंतुलित का मतलब क्या हो गया कि इनका मानना था कि अर्थव्यवस्था में सभी क्षेत्रों में एक साथ निवेश नहीं करके कुछ चुने हुए क्षेत्रों में ही निवेश करना चाहिए। तो इस मॉडल को क्या कहा जाता है? असंतुलित विकास मॉडल कहा जाता है, जो सबसे पहले किसने प्रतिपादित किया था? ए ओ हर्शमैन ने, और रोल प्रेबिश और सिंगर जो थे उन्होंने इसका समर्थन किया था। इसलिए हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? Option A. नेक्स्ट है सिक्स्थ, समृद्धि का हेरोडोमर मॉडल अवधारणाओं तथा उनकी समानता पर आधारित है। देखिए हेरोडोमर का जो ग्रोथ मॉडल है वो इनमें से किस बात को मान के चलता है? तो जब हम हेरोडोमर का ग्रोथ मॉडल पढ़ते हैं तो उसमें उन्होंने तीन प्रकार के विकास दर की व्याख्या की है। एक तो एक्चुअल रेट ऑफ ग्रोथ क्या है, ठीक है, वृद्धि की वास्तविक दर क्या है। फिर दूसरा वृद्धि की अभिष्ट दर क्या है, वारंटेड रेट ऑफ ग्रोथ क्या है, और तीसरा जो है वो है नेचुरल रेट ऑफ ग्रोथ है, प्राकृतिक विकास की दर है। तो हमारा जो सही आंसर है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, कि जो हेरोडोमर मॉडल है उसमें वास्तविक वृद्धि दर, अभिष्ट वृद्धि दर और प्राकृतिक विकास की दर को लिया गया है।
नेक्स्ट हमारा है सेवंथ, फैक्टर एंडोमेंट को इस नाम से भी जाना जाता है। देखिए फैक्टर एंडोमेंट की जो अवधारणा है वो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का जो आधुनिक सिद्धांत है। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का आधुनिक सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया था? हेक्शर ओलिन के द्वारा। तो फैक्टर एंडोमेंट की जो अवधारणा है वो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के आधुनिक सिद्धांत से संबंधित। और आधुनिक सिद्धांत क्या कहता है कि विभिन्न देशों में जो साधन है, साधनों की जो उपलब्धता है उसमें अंतर पाया जाता है और साधनों की उपलब्धता में अंतर के कारण क्या होता है, वस्तुओं की जो सापेक्षिक कीमतें होती हैं, जो रिलेटिव प्राइस होती हैं, उसमें अंतर होता है और इसी कारण से क्या होता है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार होता है। और साथ ही साथ इसको अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का कारक अनुपात सिद्धांत भी कह सकते हैं। ठीक है, तो जो हमारा सही आंसर हो जाएगा वो क्या होगा, देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन सही है और डी ऑप्शन सही है। तो ए और डी कहाँ पे है हमारे, इस सी ऑप्शन में सही है। तो सही कूट क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा है आठवां, ब्रेटन वुड सिस्टम के अंतर्गत दीर्घकालीन विकास सहायता किसके द्वारा दी जानी थी? देखिए जब द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हुआ था तो उसके बाद में ब्रेटन वुड प्रणाली जो है इसके बारे में जो 1944 45 की अगर हम बात करें तो ब्रेटन वुड प्रणाली जो है वो विकसित हुई थी और इसके फलस्वरूप अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विश्व बैंक है और अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम है, इनकी एक तरह से स्थापना हुई थी। लेकिन यहाँ पर हमको पूछा हुआ है ब्रेटन वुड सिस्टम के अंतर्गत दीर्घकालीन विकास की सहायता किसके द्वारा दी जानी थी? तो ये जो सहायता है वो किसके द्वारा दी जानी थी? विश्व बैंक के द्वारा, International Bank of Reconstruction and Development हम कह सकते हैं IBRD। और IBRD की एक संस्था है, ठीक है, जो है अंतर्राष्ट्रीय विकास एजेंसी IDA। तो ये भी एक तरह से जो विश्व बैंक है उसी की संस्था है। तो इन दोनों के द्वारा दीर्घकालीन विकास के लिए सहायता प्रदान की जानी थी। तो ए और बी, इसलिए हमारा जो सही आंसर वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा है नाइन्थ, अल्पाधिकार में षड्यंत्र रचना की प्राकृतिक प्रवृत्ति रहती है। देखिए अल्पाधिकार में फर्मों की संख्या कम होती है, इसलिए उनका क्या प्रयास रहता है कि दूसरी फर्मों के द्वारा जो भी नीतियां अपनाई जाती हैं उन नीतियों के आधार पर फर्म क्या करती हैं, अपने निर्णय लेती हैं। और इसलिए क्या होता है, अल्पाधिकार बाजार में जो विभिन्न फर्में हैं उनकी पारस्परिक निर्भरता भी पाई जाती है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि यहाँ पे दोनों कथन है तो सही हैं, ठीक है, लेकिन अल्पाधिकार में षड्यंत्र की जो रचना प्राकृतिक प्रवृत्ति रहती है, ठीक है, इसलिए इसका कारण हम ये नहीं कह सकते हैं। तो ए और आर, ठीक है, अभिकथन हमारा ए और तर्क जो है आर दोनों सही हैं, लेकिन जो ये हमारा जो तर्क दे रखा है वो इसका सही स्पष्टीकरण हम नहीं कह सकते हैं, इसलिए हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा है दसवां, इसमें भी हमको अभिकथन और उसका तर्क दिया हुआ है। अभिकथन क्या है, अल्पकाल में उत्पाद की सीमांत लागत उत्पादन में उपयोग किए गए अतिरिक्त श्रम तथा सामग्री की लागत होती है। तो देखिए जब हम सीमांत लागत की बात करते हैं, सीमांत लागत का मतलब क्या होता है कि साधन की एक अतिरिक्त इकाई का हम प्रयोग करते हैं तो उससे कितनी लागत आ रही है। तो हमारा जो अभिकथन वो क्या है, सही है। और तर्क क्या दे रखा है इसके पीछे, उत्पादन में लगाए गए श्रम तथा सामग्री ही अल्पकाल में घटते बढ़ते हैं। तो देखिए अल्पकाल में उत्पादन के कुछ साधन तो क्या होते हैं, परिवर्तनशील, और कुछ साधन क्या होते हैं, स्थिर। जैसे भूमि की जो मात्रा है उसको तो हम घटा बढ़ा नहीं सकते हैं। अल्पकाल में हम क्या कर सकते हैं, केवल जो श्रम है उसकी मात्रा को ही हम क्या कर सकते हैं, घटा सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। इसलिए हमारे ये दोनों कथन सही भी हैं और जो अभिकथन है उसके पीछे जो तर्क दे रखा है वो भी सही है, सही व्याख्या कर रहा है, इसलिए सही आंसर हमारा हो गया ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा है इलेवेंथ अभिकथन हमारा है, व्यापार नीति के उदारीकरण के बाद हुए सुधारों ने भारत की उन्नति को उद्दीप्त किया है। देखिए भारत के द्वारा जो उदारीकरण की नीति है या हम आर्थिक सुधारों की बात करते हैं तो भारत के द्वारा जो ये नीति है कब अपनाई गई थी, 1991 में। और 1991 से पहले अगर हम देखें तो भारतीय अर्थव्यवस्था एक तरह से क्या थी, बंद अर्थव्यवस्था थी। और 1991 में भारत ने उदारीकरण, वैश्वीकरण, निजीकरण की नीति को अपनाया था, जिससे क्या हुआ, भारत की जो उन्नति है उसको वृद्धि हुई एक तरह से हम कह सकते हैं। और तर्क क्या दे रखा है, निजी उद्यमों को भारत के उत्पादन उद्यमों की उन्नति में योगदान करने का अवसर प्राप्त हुआ है। तो 91 से पहले, आर्थिक सुधारों से पहले अगर हम देखें तो अधिकांश उद्योग जो थे वो सार्वजनिक क्षेत्र के थे, लेकिन 1991 के बाद में सरकार ने उदारीकरण, निजीकरण, वैश्वीकरण के फलस्वरूप जो आर्थिक सुधार कार्यक्रम प्रारंभ किए गए थे तो उससे जो निजी उद्यम थे वो भी, उन्होंने भी भारत की उन्नति में एक तरह से क्या किया था, योगदान दिया था। तो यहाँ पे जो हमारा सही आंसर वो क्या हो जाएगा कि ये अभिकथन और इसके पीछे जो तर्क दे रखा है दोनों कथन सही हैं, और साथ ही साथ जो अभिकथन है उसकी व्याख्या भी ये सही कर रहे हैं, क्योंकि निजी उद्यमों का भी विकास हुआ, उन्होंने भी भारत के विकास में, भारत की उन्नति में अपना योगदान दिया है। नेक्स्ट हमारा है ट्वेल्थ अभिकथन ए, किसी व्यक्ति को जिन वस्तुओं और सेवाओं से वंचित किया जा सकता है वे पूर्णतया निजी वस्तुएं होती हैं। तो बिल्कुल सही बात है कि निजी वस्तुएं क्या होती हैं, जिसका प्रयोग करने के लिए व्यक्ति को कीमत चुकानी पड़ती है। जो व्यक्ति कीमत चुकाता है वो ही उन वस्तुओं का प्रयोग कर सकता है, और जो व्यक्ति कीमत नहीं चुका सकता है वो उन वस्तुओं का प्रयोग नहीं कर सकता है। दूसरा इसके पीछे तर्क क्या दे रखा है, राज्य द्वारा ऐसी वस्तुएं और सेवाएं निःशुल्क उपलब्ध नहीं कराई जाती हैं।
सरकार जो होती है वो इस प्रकार की वस्तुएं जो लोगों के द्वारा परचेज नहीं की जा सकती, नहीं खरीदी जा सकती, कीमत अदा नहीं कर सकती हैं, उन वस्तुओं को सरकार के द्वारा एक तरह से निःशुल्क उपलब्ध कराया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम कहें अच्छा उपलब्ध नहीं कराई जाती हैं तो बिल्कुल सही है। तो हमारा जो आंसर वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन एक। देखिए कि कुछ वस्तुएं ऐसी होती हैं जिनका प्रयोग करने के लिए व्यक्ति क्या करता है, कीमत चुकाता है और कीमत चुकाने पर वो उस वस्तु को प्राप्त कर लेता है। माना कि जैसे किसी व्यक्ति को मोटरसाइकिल परचेज करनी है तो एक तरह से क्या हो गया, निजी, मतलब इसकी कीमत जो चुकाएगा वो ही इसको खरीद पाएगा और सरकार के द्वारा ऐसी वस्तुएं और सेवाएं जो होती है वो निःशुल्क उपलब्ध नहीं कराई जाती हैं। तो दोनों बिल्कुल सही है। नेक्स्ट हमारा है थर्टींथ, तेरहवा, एक देश निर्धन है क्योंकि वो निर्धन है। और तर्क क्या दे रखा है इसके पीछे, निर्धन देश की आय न्यून होती है। ठीक है, जो देश निर्धन होता है, गरीब होता है, उस देश की प्रति व्यक्ति आय क्या होती है, न्यून होती है। राष्ट्रीय आय भी क्या होती है, न्यून होती है। और राष्ट्रीय आय अगर कम होगी तो इसलिए क्या होता है, उसकी बचत और निवेश भी एक तरह से क्या होते हैं, कम होते हैं। जब निवेश कम होगा तो उसकी उत्पादन क्षमता भी क्या हो जाएगी, सीमित हो जाएगी। और उत्पादन क्षमता सीमित होने से क्या होगा, अर्थव्यवस्था में उत्पादन की मात्रा कम होगी, न्यून उत्पादन होगा और आय की मात्रा भी क्या होगी, कम होगी। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं कि जो हमारा अभिकथन है और जो इसका तर्क दे रखा है दोनों सही हैं, तो ए और आर दोनों सही भी हैं और साथ ही साथ ए का आर जो है वो एक तरह से सही स्पष्टीकरण करता है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा है फोर्टीन्थ, भारतवासियों की आजीविका का मुख्य स्रोत क्या है, कृषि है। तो ये बिल्कुल सही है। आज के समय में अगर हम देखें तो 50% से भी ज़्यादा जो जनसंख्या है वो अपनी आजीविका के लिए कृषि के ऊपर निर्भर हैं। और तर्क इसके पीछे है कि कृषि क्षेत्र के विकास को बढ़ावा देने के लिए आवश्यक उपायों को अपनाया जाना चाहिए। देखिए, भारतवासी जो हैं, भारत के जो लोग हैं, जनता है, उनकी आजीविका का स्रोत क्या है, कृषि है। और उनकी आजीविका का स्रोत कृषि है, इसलिए क्या करना चाहिए, कृषि क्षेत्र के विकास को बढ़ावा देना चाहिए। उसके लिए सरकार के द्वारा, लोगों के द्वारा विभिन्न प्रकार के जो उपाय हैं उनको अपनाना चाहिए। तो यहाँ पर अगर जैसे इंडिया में हम 2019-20 की डेटा अगर देखें तो कृषि क्षेत्र का जो जीडीपी में योगदान है वो कितना है, 16.5% है। 2019-20 के जो डेटा है उसके हिसाब से कृषि क्षेत्र का जीडीपी में योगदान कितना है, लगभग 16.5% है। और 50% से जो ज़्यादा जनसंख्या है वो भी एक तरह से अपनी आजीविका के लिए इसी के ऊपर निर्भर है। तो यहाँ पे हमारे जो दोनों कथन वो है सही हैं और ए जो हमारा अभिकथन है उसका जो तर्क दे रखा है वो भी उसकी सही व्याख्या कर रहा है।
नेक्स्ट हमारा है फिफ्टींथ अभिकथन है, निम्नलिखित समाश्रय समीकरण जो रिग्रेशन इक्वेशन हमको दे रखी है y equal to A plus B x, जिसमें a y का स्वायत्त मूल्य होता है। देखिए जब हम इक्वेशन ऐसे लिखते हैं y equal to A plus B x, तो इसमें ये जो a है वो एक तरह से क्या है, स्वायत्त मूल्य होता है। स्वायत्त मूल्य स्थिर मूल्य हम कह सकते हैं, ऑटोनोमस वैल्यू कहते हैं, ठीक है, जिसमें परिवर्तन नहीं होता, ये मान तो क्या होता है हमारा, स्थिर होता है। और फिर तर्क क्या दे रखा है, यदि x इक्वल टू जीरो है और y इक्वल टू ए रहता है, ठीक है, अतः जैसे x की वैल्यू क्या होती है, जीरो हो जाए, अगर हम b के जगह कुछ भी लिख दें और अगर y की वैल्यू जो है, x की वैल्यू अगर जीरो होती है, ठीक है, तो ये पूरे वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। और ऐसी कंडीशन में क्या हो जाएगा, y की जो वैल्यू होगी वो किसके इक्वल होगी, a की इक्वल होगी। तो ये भी बिल्कुल सही बात है। अतः a y का न्यूनतम मूल्य है जो कि y पर x के किसी प्रभाव से स्वतंत्र है। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो जो दोनों कथन है वो बिल्कुल सही हैं कि हमारा जो रिग्रेशन इक्वेशन है, प्रतिगमन समीकरण भी इसको हम कह सकते हैं, y equal to A plus B x होता है और इस समीकरण में a एक तरह से क्या है, स्वायत्त मूल्य होता है, ये भी सही है। और जब इस समीकरण में x की वैल्यू जीरो होगी, ये जीरो अगर हो जाती है तो इसका मतलब क्या हो गया, y इक्वल टू ए होता है, ठीक है। तो a y का न्यूनतम मूल्य है जो कि y पर x के किसी प्रभाव से स्वतंत्र हैं, ठीक है, स्वतंत्र हैं। जो आश्रित हैं वो कौन सा होगा, ये वाला, ठीक है। x की वैल्यू कम ज्यादा होती रहती है, उसके ऊपर डिपेंड करेगा y की वैल्यू भी कम ज्यादा। इसलिए हम कह सकते हैं कि a और r दोनों सही भी हैं और r a की सही व्याख्या है। नेक्स्ट हमारा है सोलवा, मांग सिद्धांत के क्रमिक विकास के क्रम की शिनाख्त कीजिए। देखिए मांग के बारे में मार्शल हैं, हिक्स हैं, सैमुअल्सन हैं, इन सभी अर्थशास्त्रियों ने अपने अपने विचार दिए थे। तो इनमें सबसे पहले जो विचार दिया गया था वो था मार्शल का, ठीक है। मार्शल की जो बुक आई थी प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स, उसमें उन्होंने अपने विचार दिए थे। उसके बाद में जो तटस्थता वक्र विश्लेषण है, इंडिफरेंस कर्व, अधिमान वक्र जिसको हम कहते हैं, वो आया था प्रोफेसर हिक्स का। तो सबसे पहले हमारा क्या आना चाहिए, ए आना चाहिए ऑप्शन। उसके बाद में क्या आना चाहिए, बी आना चाहिए। उसके बाद में अगर हम देखें तो जो प्रकट अधिमान सिद्धांत है या स्वप्रकाशित अधिमान सिद्धांत हम कह सकते हैं, तो सी। और उसके बाद में मांग की मंद अधिमान क्रम सिद्धांत। तो ये जो ऑप्शन हमारे पास में है वो सही क्रम से ही लिखे हुए हैं, ए बी सी डी।
नेक्स्ट हमारा है सेवनटीन्थ, निम्नलिखित सिद्धांतों के सही कालक्रमिक क्रम को पहचानिए। सबसे पहले अगर हम इनमें देखें तो मुद्रा परिमाण का जो फिशर का सिद्धांत है वो आया था सबसे पहले 1911 में आया था। 1911 में फिशर ने सबसे पहले मुद्रा परिमाण के बारे में अपने विचार दिए थे। उसके बाद में कैम्ब्रिज अर्थशास्त्रियों के जो विचार हैं, जैसे प्रोफेसर किन्स का है 1936 में, रॉबर्टसन का है, ठीक है, और पीगू का है, तो कैम्ब्रिज अर्थशास्त्र का उसके बाद में नंबर आता है। उसके बाद में बोमोल का आता है, ठीक है, बोमोल ने अपना जो सिद्धांत था मुद्रा की मांग के बारे में उन्होंने दिया था, लगभग 1952 में दिया था। और उसके बाद में मुद्रा की मांग का टोबिन का सिद्धांत आया था, ठीक है, टोबिन का सिद्धांत आया था बोमोल के बाद में 1956 में। इसका मतलब सही क्रम क्या हो जाएगा, सबसे पहले क्या आना चाहिए, B A D C, B A D C, इसलिए सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा है अठारवा, निम्नलिखित के सही कालक्रमबद्ध की पहचान कीजिए। सबसे पहले अगर हम बात करें तो किन्स का जो उपभोग का सिद्धांत था वो आया था। किन्स का जो सिद्धांत उपभोग के बारे में, जिसको हम निरपेक्ष आय परिकल्पना कहते हैं। उसके बाद में आया था सापेक्ष आय परिकल्पना। उसके बाद में आ, देखो ये आया था सापेक्ष आय परिकल्पना 1949 में, और किन्स के जो विचार आए थे वो आए थे 1936 में, उनकी जो बुक प्रकाशित हुई थी। और उसके बाद में 1957 में जो लाइफ साइकिल हाइपोथेसिस वो भी आई थी, और फ्रीडमैन की स्थायी परिकल्पना ये भी आई थी। तो सबसे पहले हमारे पास में क्या आना चाहिए, ए आना चाहिए। उसके बाद में क्या आना चाहिए, सी आना चाहिए, ए सी, ठीक है, ए सी, और उसके बाद में डी और बी, इसलिए सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा है नाइनटीन्थ, मार्क्स के आर्थिक विकास मॉडल के काल क्रमबद्ध चरणों की पहचान कीजिए। देखिए कार्ल मार्क्स ने आर्थिक विकास के बारे में अपना जो मॉडल दिया था उसमें उन्होंने एक तरह से क्या माना था कि जो सबसे पहले क्या होता है, अतिरिक्त मूल्य, सरप्लस वैल्यू होती है, और सरप्लस वैल्यू से क्या होता है, पूंजी का संचय होता है। तो सबसे पहले सी आना चाहिए, उसके बाद में क्या आना चाहिए, बी। जो अतिरिक्त मूल्य होता है, सरप्लस वैल्यू होती है, उससे पूंजी का संचय होता है। और उसके बाद में जब पूंजी का संचय होता है फिर पूंजीवादी संकट की स्थिति उत्पन्न होती है, और फिर इतिहास का पदार्थवादी विश्लेषण जो है वो आता है, ठीक है। तो।